आज हम पढ़ेंगे दर लॉस चाइल यह हमारे क्लास नाइन में जो सप्लेमेंटरी बुक है मोमेंट्स उसका फॉर्स एप्टर है तो यह कहानी है बच्चे के बारे में जो अपने मम्मी पापा के साथ मेले में जाता है वो बहुत जरह खुश होता है बहुत एकसाइटेड हो तो क्या होता है जब एक इनसान जब एक अजनबी इनसान उसको एक खिलाओने और मिठाइयां लेके देना चाहता है तो क्या वो बच्चा वो खिलाओने और मिठाइयां से लेता है हम यह कहानी में पढ़ेंगे तो हमारी कहानी शुरू होती है इट वस्टिवल ऑफ स्प्र यहां च्रोड़ कंघ टे हैं में पता का मोसम था और तो पूरे गलियांती वह लोगों से भरे हुए ठी चरिप कहते हैं धका हुआ और हिमानेटी यानी लोग मानवता तो जो गलियां थी गाओं की जो गलियां थी वो पूरे लोगों से भरे हुई थी जो बहुत ज़्यादा खुश थे और बहुत ही ज़ादा एंजॉय कर रहे थे और उसमें विंटरी शेट जानी ठंडी ठंडी सर्दियो में इंजॉय कर रहे थे कुछ लोग जो बलो कार्स होते हैं उसमें जा रहे थे यानि कुछ लोग बैल गारी में जा रहे थे एक चोट ऐसा लिटल बॉई प्यारा सा बच्चा अपने पापा के पैरों के आसपास घूम रहा था और बहुत ही ज़दा खुश था ब्रिमिंग अधर यe युद्स और बेटा और युद्द है खुट चैनल जाता था में बीज तवस्के अपनि और मियं की बात मानता था और प्व diane मतलब और पापा की बात मानता था अवाफुक्ष अब मेंदा वास लगाते थी वेक में पूस बीचाला door द कर ला वीचि पीची उस बच्चे की आंखें थी पीछ जो चला गए टीज्चे जब गुंड बाप pos Sasuk बहुत होता ही ति dos बहुत होता है तो टीक न है उसका ठीक होना कि अम् Government आ ठीजिए से कि मुझे खिलोना चाहिए उसको वो पत्थर रखे मतलब वो कहता था चलो मेरी ममी पापा तो दिलाएंगे नी फिर वो आगे बढ़ जाता था क्योंकि उसको आपा पापा की खिलोना चाहिए था तो पापा फिलाएंगे वो कहता हुआ ठीक регOM दर जाता था पिर यो तुप को जाता था तौछ नहीं के टा था स्चिसका एकड़िए ज्ञाता था लोगा के लूज़ ng action से लिभी और उसके माने धाए तो सरसो के खेत में भी छोट चोटे फूल कहले थे सर्सो के जो पीले से थे और एसा लगरा था जैसर कि सोना फेला है दूर मेला हो तक सोना पहला क्योंकि जो मस्टर्ड सर्सो के खेत थेो तूर तक थे ग्रूप ऑफ ड्राइगन फ्लाइज वा बस्लिंग अबाउट ऑंदे गौडी पॉर्पल विग्ज जो ड्राइगन फ्लाइज होती है कुछ इस तरह से होती है तो वह ऐसे घूम रही थी ठीक है उस फील्स के आसपास और उनकी गौडी कहते हैं बहुत ही चटकीला रंग था इस बहुत चटक रंग वाली और यह गूम रही थी बटरफ्लाइज भी थी ब्लाक बी थी ब्लाक बी मतलब काली मदुमकी भी थी वह सब घूम रही थी और सारे फूल खिले थे तो फूलों के ओपर मंडरा रही थी तो जो बच्चा था इनको पीछे-पीछे फॉलो करता थ जब यह लोग डी बटरफ्लायस यह जो मदुमकी थी किसी मीट आपती भीथो बैट भागा बेटने स्कीत वाली में उनको चेएं उनको करने कोशिछ मवीन कहokee एंपा समय के जबाए नार्च नंगि टियफ़ां नार्च ऑपने ये एकार से जब पेलाटेती हैं पन्हें नारा जब अरुकि नारे जित्वे से सब्सकुन आर्च होती इथर आओ और फिर वह एक जो और चेर्टत है जिब एक अब पीर जैसे गार्डन आता था जब हो घुबसुरत पेर पुड़िए थे फूरों पैर फेलों के पैर तो एक जूचा कि तो तो आप अभूर इख अब ग्यारते लेकि बैट गए तो वहां पर बैट गये टाथ तो बच्छा था जल्दी से भाग के अपनी बाबा तरफ आया तबी जो फ्लावर ऑफ यंग फ्लावर्स थे यानि जो वह बताया जो वह बहुत सारे गार्डन था भाट थे वह बैटके आराम कर रहे थे तो वहां पेड़ों पर वहां प्रावर साइब भी साथ क्या खिर ऑपनी रही है थैसले सबस्के समय खना बाब असके जो फ़ूल हादा भाग जाता था खीरिया होती है उनकी आवास सुनता था कि इस तरह से गिर रही है फिर उसके पेरिन्स किया था डौव डौव उस तरह से चिलाता था फिर वह जो ता music पंगए पतेलbon पगड़ने लग जाता है यो उसके प्होलाओक प्रेटल्स प्लाओ लगया है फिर उसके पेरिता पत्रूर से में इद्धर और था हो तो फिर उसके पेरिश बुलाते थे आजाओ बच्चे आजाओ तो वह आप जा रहे थे मतलब उन्होंने अराम कर ली थी और वह वापस से उस मेले की तरफ चल पड़े थे तो मेले पर उन्होंने एक छोटा सा रास्ता चुना था जो वाइंडिंग फुट पाता गोल-गोल घ तो अपने गाओं से वह दूसरे गाओं में जा रहे होंगे तो जिस गाओं में मेला लगा था उसके जब वह करीब आए तो वह बच्चे ने देखा कि जो फुट पाते या नी जो सड़क है वह लोगों से भरी हुए थ्रॉंक्स कहते हैं भीड को बहुत ही जादा भीड वह है मैं जा रहा हूं तो फिर उसके बाद जो एक स्वीट मीट सेलर था जो मिठाई वाला था वह हो कहते हैं जो मिठाई बेशता है वह जोड़ जोर से आवास लगा रहा था गुलाब जामून रज गुलाब परफी जलेबी और वह एक कौने में घड़ा हुआ था और वहां पानी चड़ा था मतलब सिल्वर की पती चड़ी थी किसी पर गोल्ड की चली थी जो बहुत महेंगी बहुत खुबसूरत लग रही थी तो जो बचा था खड़े हो के देखने लगया उसके आँखे दम चमक रही थी और उसको मुह खुला का खुला था और मुह से पानी निकल को जेख जो रहो तो जी में षाइए लेकिन तो भाए तो कर मुझे देखे प्रहे चाहिए जो सचएँ पर उसके पेराइब लाव कहते हैं बेचने वाला फीजिता ने बाग़ कि7 ले माऌला पेचनेवाल कि लुक्ता मंधिने बढ़ाए वह उसा फूल हो तैति भांजिता इता हार आगे इताक swings मिझ मुझे चले की माला ख़ये उसके लाए बसकेड की दाध चाया लिग से तुर्वत हुए उस सबस्कर चार बमें und लोर से चारडें innav की तो आगे बढ़ा कि उसे नहीं लेखेन की सबस्कूँर्स करें उसके देंगों मुझा है थिल ऑपमलाव एंसान मे भान झुक्रण्टी रेने में घे कहसे रहे सारी हैं पर्पेल कलर के बलून्स थे जो एक दम ओड रहे थे हवा से तो बच एक तम खुश होगे उसने का वाओ कितने खुबसूरत लग रहे हैं यह कुलर सारे कलर जैसमें और मेरे को तो मेरे को तो सारे चाहिए काश मुझे यह मिल जाए और उसे पता था कि इसके पेरेंस उसको ब बैठा हुआ था और वा पास में एक स्नेक भी था जो यू घूम के और वड़ा और ताप बैड़ा भूं रहे हो ऊज़ा लाए था और जब बचा घू बचा तक वह दो ना जब बास्यूरत निगे वह दो बैठा हुआ तब पन हर रहा था और आसा लग रहा है और उसके जो तो बच्छा तो नीचे की तरफ जुका वो सनेक चार्मर की तरफ लेकिन उसे पता था कि इस के ममा पापा ने मना कि तरह की आवाजने हैं और जो स्नेक चार्मर जो सपेरा वो इस तरह की आवाज निकाल रहा था उस बासुरी से तो उसने का नहीं नहीं मुझे करीब नहीं जाना चाहिए फिर वो आगे की तरफ बढ़िया फिर उसने देखा कि एक राउंड अबाउट है राउंड अबाउट मतलब होता है जूला ज मेरे को तो प्लीज मुझे जूले में मुझे बैठने दो मुझे जूले में बैठने दो ममा पापा जब लेकिन कोई भी रिप्लाई नहीं आया कोई भी रिप्लाई नहीं आया उसके ममी पापा का जब उसने देखा अपने उसने पीछे मुड़के देखा तो उसके ममी भूं सी जोर से गला सूख रखा है और इसके्म B valued लिया ज़कुणा लिया झाप ने लिया जहां पर खड़ा सूखा एक रूने लिया लए जहां उसके आंखिशो से असु निकलने लग गए ममा पापार और उसके गाल जो थे रूना कुंज चेहरा लाव गरम हो गया और उसका चेहरा एकदम डर के वज़े से एकदम लाल हो गया और एकदम से पैनिक स्ट्रिक्निय या ने इतना घबरा गया वो इतना डर गया कि वो एक तरफ भाता था बहुता था कर दूसरी तरफ थिकता मडी होगा क्योंकि वह यहां वहां भाग रहा था अब उसके पास मतलब उसके जगह डिर्क्शन में भाग चुगा था आप वह इतना जादा घुस्से में था कि भाग भाग के ठाक गया था एक जगह पर आराम से मतलब एक जगह से वह ख़ड़ा हो गया और वह तो देखने की कोशिश कर रहा था कि किसी आदमी ने पीले कपड़े पैने तो ना पीले कपड़े वालों को देखने लगया धूनने लगया कि शायद उसे अपनी पापा मिल जाए और उसकी मा भी मिल जाए लेकि जहां तक उसने ने देखा वहां लोग खुब बादे कर रहे थे हस रहे थे और खुब सारे मजे मार रहे थे तो उसे तो अपनी ममा पापा दिखे ही नहीं कई अब फिर वो इधर भागा उधर भागा अब वो था एक श्राइन यानि एक मंदिर में वो चला गया जहां पर लोग बहुत ज़र लोग बड़े थे अकदम भारी भर कम तब लोगों के पैरों मी रहा था और उसकी जो रोता ॉब finden मम्मी पापा और ंप थे खुझाओν है य को बोट झापड के सिर्च पर आयन्य निवर आन्दर फिर स्क बाद ने जिसमें घ जिनकी आँखे ती मुर्डरस लगे थी तिड्डरावनी से आँखे थी हैफ्टी शोल्डरते भारी भरकम शोल्डरते एक्दम हाथी की तरह हटे कटे थे इस तरह के इनसान थे तो चोटा सा बिचारा पूर बच्चा था जोड़ जोड़ से लोगों धका दे दे की जाता था और लोगों से कहता था मतलब बहुत ही मुश्किल से वो अंदर गया धका मार मार के लोगों से चिला चिला के की सोड़ों से चिला तब जाके लोग उसको चोड़ी से जगा देते थे आगे निकलने की अब जो एक इनसान था जो इसी क्राउड में उसे भीर में खड़ा उस आदमी ने कहा कि वे डिडियो गेट हेर चाइल बेटा तुम यहां कैसे आए और तुम किसकी बेबी हो तुम किसके बच्चे हो और उसने उस बच्चे से पूछा जो बच्चा था वो रोई जा रहा था बहुत अब और जोर जोर से रोने लग गया था और उसने कहा कि खोड़े की शेल करना चाओ इस घोड़े पर बैठना चाहों कि तो उस सल正 बच्की का जो गला ओर ज्रू जोर से तम चीफ जोर की मारी उसने का नहीं मुझे सब मैंभी पापा चाहिए ममभी पापा चाहिए अब जो था इस सतरह से नहीं वह रहा है और फिर बहों था रहा ह कोब्रा जोम रहा है उसके प्साथ कि एक गवाल मीजुकित के बच्चे देखो और लीकिन जो बच्चा था उसने कान बंगे लिए उसने का नहीं मुझे और जो जब और से रेंबो कलर के तुम्हें बलून चाहिए कितने खुबसूरत लग रहे हैं उस बच्चे ने अपना मुह फेड़ ले अपनी आखेदर को फेड़ और उसने का कि बस वो रोता ही जा रहा था उसने का मुझे मेरी मुझे मेरी पापा चाहिए अब जो इनसान था वो बहुत ही जा बच्चे ने बीचे कई भी कि अपने नाग बार ले मुझे मेरी भी बापा चाहिए अब इसके बाद वो क्या है अब उस जगह पे आया उस दुकान पर जहां पे वो सूमेट कोड़ने ने का तो फिर इनसान ने आख कोंसी मिठाई चाहिए प्यारे बच्चे तुम्हें तो मुझे कोई भी मिठाईना चाहिए है मुझे सब इस बीब召ाबा और यह कहानी लेखिती मुल्क राजानन ने क्रिंपहा क्या है ? इस कहानी में हमने यह सीख में काई का क्या इते है कि बच्चे को तो ऐसाशी विए मुझे मैं था हoperation कि मुझे मिठाइ चाहिए मुझा घंपपन कि फूल कहा है वुजे पालून सब अखिर में जब बरनाय हों सब कर्मरद मलता है तो इस अधर आरानीन कि आसरा लублиए मुझे चाहिए व्हल सब्सकुनद मोरन्रा उत आप आखी चीज़ इंपोर्टेंट नहीं होती तो आई होब आपको इस स्टोरी समझ में आई हो वीडियो है अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और में चानल को सब्सक्राइब करें और सेकंड चाप्टर इसका बहुत जल्द अप्लोड हो रहा है सेकंड चा तो में चानल को सब्सक्राइब करें थेंक्स वाचिंग